बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स आज के लेक्चर में हम application of first and second fundamental theorem of calculus जो है वो करेंगे, ठीक है? हमने प्रीवियस लेक्चर में first and second fundamental theorem जो है इसका प्रूव किया था और आज के लेक्चर में मैं फ़र्स्ट और सेकंड जो Fundamental Theorem है इसकी कुछ एप्लीकेशन जो हैं वो हम डिस्कस करेंगे, ठीक है? तो स्टूडेंट्स इसके एप्लीकेशन की तरफ जाने से पहले हमने जो Fundamental Theorem लास्ट टाइम पढ़ा था, ठीक है, उसकी स्टेटमेंट जो है वो थोड़ी सी मैं आपके साथ रिवाइज़ करना चाह रहा हूँ, ठीक है, ताकि इसकी स्टेटमेंट का आप लोगों को पता चल जाए, फिर इसको यूज़ करके हमने इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन हैं वो सारे सॉल्व करने हैं। तो स्टेटमेंट स्टूडेंट इसके हमारे पास यही है कि अगर आपके पास इसमें ये स्मॉल एफ जो है ये अगर कोई भी रीमान इंटेग्रेबल फंक्शन है, ठीक है, और ये कैपिटल एक्स जो है ये हमारे पास कॉन्टीन्यूज़ है और स्मॉल एफ जो है ये भी हमारे पास कॉन्टीन्यूज़ फंक्शन, मीन्स कि ये इंटेग्रल साइन के अंदर या जो हमारा इंटीग्रेंड है ये इंटीग्रेंड आपका कॉन्टीन्यूज़ फंक्शन होना चाहिए सिंपल, ठीक है। तो अगर ये आपके पास कॉन्टीन्यूज़ फंक्शन है तो then हमने, हम अगर इस सारे एफ, एफ ऑफ एक्स का डेरिवेटिव लें तो फिर इस एफ ऑफ एक्स का डेरिवेटिव जो है हमारे पास वो कुछ इस तरह से आ जाता है, ठीक है। या इन अदर वर्ड्स अगर एफ ऑफ एक्स आपका इस इंटेग्रल के इक्वल है और इस इंटीग्रेंड के अंदर आपके पास जो भी फंक्शन है वो कॉन्टीन्यूस है तो then इस फंक्शन का जो डेरिवेटिव होगा आपके पास एफ प्राइम ऑफ एक्स ये हमारे पास इक्वल आ जाएगा एफ ऑफ एक्स के। मीन्स के इधर आपकी जो भी अपर लिमिट होगी वो जस्ट आपने इधर एक्स की जगह पे रिप्लेस कर देनी है, तो ये आपके पास इसका डेरिवेटिव आ जाएगा और ये इसे हम कहते हैं First Fundamental Theorem। तो स्टूडेंट्स इस चीज़ को यूज़ करके अब हम इसकी कुछ एप्लीकेशन जो है उसको हम करेंगे, ठीक है। तो ये आपके सामने मैंने कुछ क्वेश्चंस लिखे हैं जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन में आपके पास ये y है x to five three t sine t d t and second में है one plus three x k to four and this one is d t, ठीक है। अब हमने क्या करना है इस स्टेटमेंट में आपकी हमारी जो रिक्वायरमेंट है वो हमने इसका डेरिवेटिव फाइंड करना है। सो y का y को हमने डिफ्रेंशिएट करना है by using the first fundamental theorem of calculus, ठीक है। तो हम आते हैं इसके प्रूफ की तरफ, फर्स्ट के सोल्यूशन की तरफ आते हैं। तो अगर आप जो फर्स्ट एग्जांपल आपके पास या क्वेश्चन इसकी स्टेटमेंट है, सबसे पहला काम आपने ये देखना है कि ये थ्री टी साइन टी जो ये कॉन्टीन्यूस है या नहीं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स इसको कॉन्टीन्यूटी की डेफिनेशन आप लोगों ने पढ़ी हुई है, तो इस चीज़ को हम इजीली इधर चेक कर सकते हैं कि ये फंक्शन जो हमारा ये कॉन्टीन्यूस फंक्शन है, ठीक है। तो अब ये फंक्शन आपका कॉन्टीन्यूस है तो देन हम इसका जो डेरिवेटिव लेंगे, तो डेरिवेटिव लेने से पहले मैं इसकी थोड़ी सी सिंप्लीफिकेशन कर लेता हूँ, क्योंकि अपर लिमिट आपकी हमेशा ग्रेटर होनी चाहिए, तो मैं इसकी लिमिट जो है वो चेंज कर देता हूँ, ठीक है। मैंने इसकी लिमिट को चेंज किया और ये माइनस का साइन लगा दिया, ठीक है। आपको पता है कि जब भी हम ऑर्डर ऑफ लिमिट चेंज करते हैं तो इसके साथ हम माइनस का साइन लगाते हैं, तो ये आ जाएगा three t sine t into d t, ठीक है, ये चीज़ आपके पास आ गई। अब आप इसके, अ, इसको डिफ्रेंशिएट कर दें, इसका डेरिवेटिव ले दें विद रिस्पेक्ट टू एक्स, ठीक है। तो आप, आपके पास इधर y का डेरिवेटिव जो है वो d y over d x, ये हमारे पास इक्वल आ जाएगा minus into d by d x five to x into three sine t and d t, three t ये वाला टी भी आ जाएगा साथ और साइन टी डी टी, ठीक है। अब बाय first fundamental theorem, ठीक है, आपके पास ये फंक्शन कॉन्टीन्यूज़ है। अगर ये फंक्शन कॉन्टीन्यूज़ है तो सिंपल इसका डेरिवेटिव आपके पास क्या आ जाएगा, आपके पास इस इंटीग्रल की जो भी अपर लिमिट होगी आपने उसको टी की जगह पे या जो भी वेरिएबल होगा उसकी जगह पे जस्ट रिप्लेस कर देना है, तो ये आपका इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो मीन्स कि ये आपके पास आ जाएगा ये माइनस साइन। अब आपने क्या करना है कि इसमें जिस जगह पे टी है उस जगह पे आपने एक्स कर देना, तो ये आ जाएगा minus three x into sine x, ठीक है स्टूडेंट्स, ये इसका डेरिवेटिव हो गया। अब बिल्कुल इसी पैटर्न पे चलते हुए हम इसका जो सेकंड पार्ट है उसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। जब आपने, अ, इसको रिप्लेस करना है ना, ये जब आपने एक्स की जगह पे टी को रिप्लेस करना है तो इ-, इसका जो भी इधर एंगल होगा उस एंगल का डेरिवेटिव भी आपने बाद में लेना है। तो इधर क्योंकि इसका एंगल एक्स है तो एक्स का डेरिवेटिव आपके पास वन बन रहा है, तो इसीलिए मैं इसका डेरिवेटिव इधर, अ, अगेन से जो दोबारा से मैं नहीं ले रहा, ठीक है। अब हम इसके आते हैं सेकंड, उम, पार्ट की तरफ। तो सेकंड में भी अगर आप इसकी स्टेटमेंट को देखेंगे तो ये one over two plus t square, इसको भी हम लोग ईजिली चेक कर सकते हैं कि ये कॉन्टीन्यूस फंक्शन है, ठीक है। तो अगर ये कॉन्टीन्यूस फंक्शन है तो then हम, अ, इसके ऊपर ही first fundamental theorem जो है उसको ईजिली अप्लाई कर सकते हैं। तो इस, इसके लिए मैं सबसे पहला काम क्या करूँगा कि इसकी लिमिट जो है उसको इंटरचेंज करूँगा, because ये लिम-, अ, ये डेफिनेट इंटीग्रल की हमारे पास प्रॉपर्टी है कि हमेशा अपर लिमिट जो है वो लोअर लिमिट से ग्रेटर होनी चाहिए। तो इसमें क्योंकि वेरिएबल इन्वॉल्व है तो इसकी लिमिट जो है वो ऊपर हमने इसको लेके जाना है, ठीक है। तो इसकी लिमिट को आप सबसे पहले तो चेंज कर लें, ये आपके पास आ जाएगा y is equal to minus into four to one plus three x square and one over two plus t square into d t, ठीक है स्टूडेंट्स। ये मैंने जस्ट इधर इसकी लिमिट जो है उसको चेंज कर दिया। अब आप इसको डिफ्रेंशिएट करें दोनों साइड्स को इसकी, ठीक है। इस, इसको डेरिवेटिव लेंगे तो ये d y over d x हमारे पास इक्वल आ जाएगा minus into d over d x four two one plus three x square and one over two plus t square dt, ठीक है स्टूडेंट्स। ये जस्ट मैंने इधर डेरिवेटिव ले दिया। अब आपका ये वाला फंक्शन कॉन्टीन्यूज है, तो हमने सिंपली क्या करना है, इसमें जिस जगह पे आपके पास टी है हमने उसकी जगह पे इसकी अपर लिमिट जो है उसको रिप्लेस कर देना। अपर लिमिट इसकी one plus three x square है, तो आपने जस्ट टी की जगह पे one plus three x square replace कर देना है। अब इसमें क्योंकि इसका डेरिवेटिव अपर लिमिट का वन नहीं आएगा तो इसीलिए हम इसका डेरिवेटिव जो है वो दोबारा से भी साथ लेंगे, ठीक है, जैसा कि मैंने पिछले क्वेश्चन में भी बताया था। तो इसमें आ जाएगा one over two plus T की जगह पे अब हम रिप्लेस कर देंगे one plus three x square, ये टी का क्योंकि स्केयर था इसीलिए इसका होल स्केयर आ जाएगा, और इंटू जो भी इसकी अपर लिमिट है उसका हम डेरिवेटिव बाद में लेंगे, ठीक है। ज-, जैसे पिछले क्वेश्चन में तो डेरिवेटिव वो वन हो गया था तो इसलिए वो मैंने नहीं लिखा था, लेकिन इसमें वन नहीं है तो इसीलिए हम इसको साथ कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो इसका डेरिवेटिव अगर आप लें तो ये सिक्स एक्स आ जाएगा, ये आ जाएगा minus six x over two plus इसका स्क्वायर ओपन कर दें one plus nine x four plus six x square, ये मैंने इसका स्क्वायर जो है वो ओपन कर दिया, तो माइनस सिक्स ओवर ये आपके पास आ जाएगा nine x four plus six x square plus three. तो डियर स्टूडेंट्स इधर आप डिनोमिनेटर से अगर थ्री कॉमन लेंगे तो वो नोमिनेटर में कैंसिल आउट हो जाएगा और उसके बाद आपके पास ये कुछ इस तरह से बच जाएगा three x four plus two x square plus one, ये इसका डेरिवेटिव आपके पास आ गया। तो डियर स्टूडेंट्स इन क्वेश्चंस को करने से पहले आप लोगों ने जो टेक्निक्स ऑफ इंटीग्रेशन पढ़ी हुई हैं ऑलरेडी, आपने वो वाली टेक्निक्स ऑफ इंटीग्रेशन जो है उनको, अ, लाजमी, अ, जो है वो रिवाइज़ कर लेना है। उसके जितने भी फार्मूलाज आप लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं वो सारे फार्मूलाज को आप लोगों ने एक दफ़ा रिवाइज़ कर लेना है। उनको रिवाइज़ करने के बाद आपने इधर आना है, क्योंकि इधर डे-, डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन के जो फार्मूलाज हैं वो सारे इसके अंदर यूज़ होंगे, ठीक है। तो आपने।